हाँ एवरीवन, आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं वेज दालचा रेसिपी। ये दालचा यूजुअली नॉनवेज बनाया जाता है, पर हम आज आपको वेज दालचा बताएंगे। उसको हम लौकी के साथ बनाएगा। ये हैदराबाद की बहुत ही पॉपुलर डिश है और ये हमको बहुत पसंद आती है। सो यूके ये कई तरह की दाल के साथ बनाया जाता है, पर अभी उसमें हमने चना दाल और मसूर दाल भी डाली है। कई लोग उसमें तुअर दाल भी डालते हैं, पर हमने चना दाल और मसूर की दाल से ही बनाया था, इससे बहुत अच्छी बनी थी। तो हमको सोक करी हुई दाल देनी है, उसके अंदर बॉइलिंग वाटर डालना है। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और थोड़ा सा हल्दी डालेंगे। फ्रेंड्स, हमने इसमें बॉइलिंग वाटर इसलिए डाला है क्योंकि ये हमारे कुकिंग प्रोसेस को फास्ट करता है। अगर आपको भी फास्ट कुकिंग करनी है तो बॉइलिंग वाटर ही डालें।
अब हम इसको टू विसल्स करेंगे। साइड पे हमने प्याज, अदरक, लहसुन और टमाटर भी लिए हैं। अब हम उसको चॉप कर लेंगे।
तो ये अदरक, लहसुन और हरी मिर्च है, उसको आप ग्राइंडर में भी क्रश कर सकते हैं। चलिए अब हम एक पैन लेंगे, उसके अंदर थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। हमारे घर में ऑयल बहुत ही कम खाते हैं, इसलिए हम हमने थोड़ा सा ही ऑयल लिया है। अब हमारा ऑयल गर्म हो रहा है, इसके अंदर हमको खड़े मसाले भी डालने हैं। ये खड़े मसाले से ही बहुत ही अच्छा बनेगा, सो मेक श्योर आप भी डालें। अब हमारा तेल गर्म है, उसके अंदर हम ज़ीरा डालेंगे और साथ में खड़े मसाले भी डाल देंगे। अब हम जीरा को ब्राउन होने तक वेट करेंगे और जब ब्राउन हो जाएगा तब हमको उसके अंदर जो हमने चॉप किया था ना प्याज, वो डालेंगे। हमारे घर में पिंक प्याज ही खाते हैं, इसलिए हमने डाला है। आप अदर वाइट अनियन भी डाल सकते हैं। अब हमको प्याज को पकाना है, जब तक कच्चापन नहीं चला जाए तब तक हमको उसको ब्राउन नहीं करना है, जस्ट पिंक ही रखना है। अब थोड़ी देर के बाद हम इसके अंदर अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को क्रश करके डालेंगे। अगर आप चाहे तो ग्राइंडर में भी ग्राइंड कर सकते हैं, बट हम ऐसे ही कर रहे हैं, श्रेड श्रेड ही कर रहे हैं। अब हमको अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को भी पकाना है क्योंकि उसका भी कच्चा स्मेल स्मेल नहीं बट टेस्ट होता है, वो हमको निकालना है। सो इसको भी हम भुनेंगे। मेक श्योर आप इसको भुनिएगा, अदरवाइज़ ये अच्छा नहीं बनेगा आपको। ये प्रोसेस मस्ट है। मेक श्योर आप जब भी ये दाल बनाए तब ईच एंड एवरी प्रोसेस को फॉलो करिएगा, तभी आपकी दाल अच्छी बनेगी।
जैसे कि आप देख सकते हैं, हम उसका पिंकिश होने का वेट कर रहे हैं और गैस की फ्लेम मीडियम है। अब हम इसको एक बार प्रॉपर से चला देंगे ताकि हमारा अदरक, लहसुन, हरी मिर्च पकने को आए हैं। आप देख सकते हैं ब्राउन हो चुके हैं। अगर आप चाहें तो खड़े मसाले इस टाइम पर निकाल सकते हैं। हमने रखा ही था क्योंकि हमको इसका फ्लेवर चाहिए था, क्योंकि हमको बाद में प्रेशर कुकर में भी डालना है ये सब मसाले। सो चलिए अब हम इसमें सूखे मसाले डाल लेंगे। इसके लिए हमको सॉल्ट, नमक, टर्मरिक पाउडर मीन्स हल्दी और लाल चिली पाउडर मीन्स लाल मिर्च का powder, coriander cumin powder means धनिया जीरा पाउडर डालेंगे और उसको भी हम भुनेंगे एक मिनट तक। ओके, हमको मसाले को जलाना नहीं है। अब इस टाइम पे हम इसमें से इसमें थोड़ा पानी डालेंगे ताकि हमारे मसाले जल नहीं जाएं और इसको भी हमको पकाना है। इसको उबाल आने तक हम पकाएंगे। अब हम इसमें टमाटर डालेंगे। टमाटर को भी हम भुनेंगे। अगर आप देख सकते हैं हमने चम्मच के लिए एक्स्ट्रा एक वाड़की ली है। आप चम्मच को रखने के लिए कोई भी प्लेट या कोई भी साइड पे रख देंगे तो आपका गैस मैस नहीं होगा। चलिए अब हम इसमें थोड़ा मालवानी मसाला डालेंगे। आप सोचेंगे हमारे पास मालवानी मसाला नहीं है तो हम क्या डालें। आप पाव भाजी मसाला भी डाल सकते हैं या सांभर मसाला भी डाल सकते हैं। ये मेरा क्रिएशन है क्योंकि हमको इसके अंदर डिफरेंट मसाले चाहिए तभी उसका टेस्ट आएगा, तो इसलिए हमने मालवानी डाला है। आप कोई भी मसाला एक्स्ट्रा डाल सकते हैं, पाव भाजी मसाला और any masala that you have. अब हम इसको पाँच मिनट कुक करेंगे। अब हम इसमें हमारी लौकी डालेंगे। यहाँ पे हम हाफ लौकी दी है। जब भी आप लौकी ले खाने में तो आप टेस्ट करिएगा, मेक श्योर लौकी हमारी कड़वी नहीं है, क्योंकि ये लौकी जो कड़वी होती है वो पॉइजनस होती है। सो रिमेंबर, लौकी और ककड़ी जब भी आप यूज़ करें उसको टेस्ट करके ही बनाए, और पॉइजनस हो तो आप उसे थ्रो आउट कर देंगे। चलिए अब हम लौकी को पकाएंगे फाइव मिनट तक और साइड पे हम हमारी दाल भी चेक करेंगे। ये दाल हमारी पक के तैयार हो गई है।
चलिए अब हम हमारी जो लौकी है ना वो इसके अंदर डालेंगे। अगर आपके पास टाइम हो तो आप बड़े पतीले में ये सब कुछ डालकर धीमी आंच पर पकने को रख देंगे तो भी वो पक जाएगा। बट हम जॉब पे आके खाना बनाते हैं तो हमको फास्ट कुकिंग करनी होती है, इसलिए हमने प्रेशर कुकर में डाल दिया। ये सब्ज़ी 10 से 15 मिनट बनकर तैयार हो जाती है। बट आपके पास जो टाइम हो तो आप इसके बड़े पतीले में स्लो आंच पर लौकी और दाल को पकने को रख देंगे इस टाइम पर, इंस्टेड ऑफ प्रेशर कुकरिंग देम, इससे भी अच्छा बनेगा। अब हम एवरीथिंग को प्रॉपरली मिक्स कर देंगे ताकि हमारी दाल घुल जाए। और फ्रेंड्स, हम कहना भूल गए थे, इसके अंदर लौकी के बड़े टुकड़े होने चाहिए, छोटे टुकड़े नहीं करते हैं दालचा में, बड़े टुकड़े ही अच्छे लगते हैं। अब दालों को हम बराबर प्रॉपरली घुटेंगे। चलिए अब हम इसको प्रेशर कुकर बंद करके कुक होने तक पकाएंगे। ये लौकी हमारी जल्दी पक जाएगी, सो एक सीटी से आने से पहले ही हम प्रेशर कुकर को बंद कर देंगे इस टाइम पर। और प्रेशर कुकर को बंद करके उसके अंदर हम सूखने के लिए कड़ी पत्ता और कस्तूरी मेथी को रोस्ट करने के लिए रखेंगे। इससे क्या होता है कि हमारी कस्तूरी मेथी, अ, बिना किसी बर्तन यूज़ किए रोस्ट हो जाती है, क्योंकि हमारा लीड गर्म है सो उस पर ही ये रोस्ट हो जाती है। जब भी आपको कस्तूरी मेथी रो-, रोस्ट करना हो तो आप, you know, कोई भी, अ, ढक्कन है उसके ऊपर कस्तूरी मेथी कुक करने के टाइम ऊपर जो लीड होता है ना उस पर रख दीजिएगा, इससे कुक not cook पर रोस्ट हो जाएगी। और जो कड़ी पत्ता है ना वो गीला होता है ना वो भी ड्राई हो जाएगा। ये टेक्निक हम एवरी टाइम यूज़ करते हैं और ये हमने आपके साथ शेयर की है, क्योंकि आपके बर्तन भी बच जाएंगे सेपरेटली और आपको कुछ भी एक्स्ट्रा साइड पर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी कस्तूरी मेथी रोस्ट हो गई है, हमारा कड़ी पत्ता जो गीला है वो ड्राई हो गया है। अब हम इसको ओपन करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं तरी हमारी विजिबल है, मीन्स ऊपर तेल आ चुका है। अब हम इसमें कटा हुआ कड़ी पत्ता डालेंगे। हम इसको हाथ से ही कट कर रहे हैं। उसको कट करने से क्या होगा कि, अ, बच्चे जो कड़ी पत्ता रिमूव कर कर के खाते हैं वो इसके अंदर उसको पता भी नहीं चलेगा कि ये कड़ी पत्ता है, क्योंकि ये रोस्टेड है, ऑलरेडी क्रिस्पी है, तो ये पाउडर फॉर्म में बन जाएगा। और थोड़ी सी कस्तूरी मेथी डालेंगे और ये हमको इमली वाला पानी डालेंगे। अगर आपके पास इमली नहीं है तो आप उसमें लेमन वाटर मीन्स नींबू का पानी भी डाल सकते हैं, पर ये इमली से ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। आप ट्राई करिए कि इमली ही डालें, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। जब इमली नहीं हो तभी आप उसमें थोड़ा सा नींबू का पानी डाल दीजिएगा। अब हम इसको थोड़ी देर कुक करने के लिए रखेंगे। उसके अंदर मिंट मिंट पुदीना और धनिया की पत्ती डाल देंगे। कई लोग क्या करते हैं कि खाने में मिंट का यूज़ नहीं करते हैं, प्लीज़ आप यूज़ कीजिएगा, इससे अच्छा बनेगा। और जब भी आपका कुकिंग फिनिश होने के टाइम पर आप एक चम्मच से टेस्ट कर देंगे, जैसे कि हमने किया है, ताकि आपको पता चले क्या डालना है। अच्छा जब अब हमको साइड पे तड़का तैयार करना है, थोड़ा सा ऑयल ऑयल गर्म हो जाएगा तब हम उसमें क्विकली रेड चिली और हींग डालेंगे और हमारा तड़का तुरंत ही बंद कर देंगे। और ये तड़का को हम हमारी जो सर्विंग बाउल में जो दाल निकाली थी ना, उस पर हम कर देंगे। ये तड़के के बिना ये दाल अधूरी है, ओके। पॉसिबल होकर हो सके, ट्राई हो सके तो ऊपर से ये तड़का डालेंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और हमारे फैमिली मेम्बर्स को बहुत ही पसंद आई। और हम आपको एक एक्स्ट्रा टिप देंगे, अगर आप उस पे ऊपर फ्राइड अनियन डालेंगे ना तो उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। हमारे फैमिली को फ्राइड अनियन नहीं पसंद है, इसलिए हमने नहीं डाला। प्लीज़ आप उस पे ऊपर फ्राइड अनियन डालिए, अगर आपको अच्छा लगे, इससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। एंड उसको राइस के साथ सर्व किया जाता है। सो, लीजिए हमारी रेसिपी तैयार है, veg dalcha with rice. I hope ये हमारी रेसिपी आपको पसंद आई होगी। Thanks for watching, bye.